नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी यदि आप घर बैठे करना चाहते हैं तो आपके लिए स्पेशल होमवर्क का वीडियो सीरीज स्टार्ट किए हैं और आज यह दूसरा वीडियो है। पहला वीडियो हमने पहले अपलोड कर दिया है और इस होमवर्क सीरीज में पाँच विषय अभी हम लेकर के चल रहे हैं, जिसमें पचास दिन का स्टडी प्लान है। पचास दिन होते होते कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जो ख़त्म हो जाएंगे, तो दूसरा सब्जेक्ट जो है स्टार्ट हम करेंगे। पचास दिन का स्टडी प्लान है, आज यह दूसरा दिन है। आज का होमवर्क ध्यान से सुनिए और घर बैठे भी आसानी से तैयारी कीजिए। देखिए, बहुत सारे ऐसे शिक्षक अभ्यर्थी हैं जिनको कुछ पता नहीं चल रहा था, ऐसा लग रहा था कि कैसे तैयारी करें। यूट्यूब ही एक सहारा है। यूट्यूब जो है ज्वाइन करके और यूट्यूब से भी पढ़ रहे हैं तो उनको भी हम कहेंगे कि ये डेली जो होमवर्क वाला जो सीरीज है ना, इसे आप फॉलो कीजिए और किसी भी यूट्यूबर से आप पढ़ते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और ज़्यादातर ऐसे आप पढ़िएगा कि जो भी हम आज होमवर्क दिए उसी होमवर्क को यूट्यूब पर सर्च करके और उससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन पढ़िएगा। और अभी जो है लूसेंट जीके बुक से जो है हम आपका होमवर्क दे रहे हैं, ठीक है। तो आज दूसरा दिन है। सबसे पहला सब्जेक्ट है आधुनिक इतिहास। तो आधुनिक इतिहास में आज का होमवर्क है सिख एवं अंग्रेज। और दूसरा पॉइंट है आधुनिक इतिहास में ही कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल रॉबर्ट क्लाइव से लेकर रॉबर्ट लॉर्ड कैनिंग तक, रॉबर्ट क्लाइव से लेकर लॉर्ड कैनिंग तक ये होमवर्क रहा कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल में, ठीक है। तो दो पॉइंट आज है आधुनिक इतिहास में। पहला है सिख एवं अंग्रेज और कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल रॉबर्ट क्लाइव से लेकर के लॉर्ड कैनिंग तक, ठीक है। और दूसरा सब्जेक्ट है भूगोल। भूगोल में सौरमंडल तक दिए थे, सौरमंडल से आगे चलते हैं तो पृथ्वी और उसका सौरिक संबंध आ जाता है, पृथ्वी और उसका सौरिक संबंध। और दूसरा पॉइंट इसी में है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। तो भूगोल में ये दो पॉइंट आज होमवर्क होने वाला है, आंतरिक संरचना तक, ठीक है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना तक। तीसरा सब्जेक्ट है भारतीय संविधान। तो भारतीय संविधान में आपका आज का होमवर्क का टॉपिक है भारतीय संविधान के उद्देशिका एवं प्रस्तावना, जो छोटा सा टॉपिक है। और अगला टॉपिक है संविधान में कि भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत, विदेशी स्रोत जब संविधान का निर्माण हो रहा था तो हमारे संविधान में विदेशों से भी, विदेशों के संविधान से भी कुछ लाया गया है, तो विदेशी स्रोतों को भी पढ़ना जरूरी है। और संविधान में ही अगला टॉपिक है भारतीय संविधान के अनुसूचियाँ। जब शुरू में जब संविधान बना था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब अंगीकृत हस्ताक्षर किया गया था, उस समय जो अनुसूची था मात्र आठ अनुसूची था, आज बारह अनुसूची है। ये बारह अनुसूची को भी आपको याद करना है। और जब पहले आठ अनुसूची था तो बाद में नौवीं कब जोड़ी गई, दसवीं कब जोड़ी गई, ग्यारहवीं कब जोड़ी गई, बारहवीं कब जोड़ी गई, ये सभी आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा।
चौथा सब्जेक्ट है भौतिक विज्ञान, साइंस को भी इंक्लूड किए हैं। देखिए भौतिक विज्ञान जो है दस दिन तक भी नहीं चलेगा, आठ दिन होते होते समाप्त हो जाएगा। इसके बाद हम रसायन विज्ञान में चलेंगे, उसके बाद भौतिक विज्ञान में, ठीक है। तो भौतिक विज्ञान तो हो ही रहा है, उसके बाद जीव विज्ञान चलेंगे। तो भौतिक विज्ञान में आज का होमवर्क है कार्य, ऊर्जा और शक्ति। काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है और इससे हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कार्य, ऊर्जा और शक्ति। और अगला टॉपिक भौतिक विज्ञान में है गुरुत्वाकर्षण, ठीक है। तो गुरुत्वाकर्षण को भी आप देख लीजिएगा। पांचवा है विविध। तो विविध में कल हम दिए थे भारत में प्रथम महिला और आज है भारत में प्रथम पुरुष। देखिए इसमें पूरा याद नहीं करना है, लेकिन देखिए इसको पढ़िएगा तो आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन जो है ज़्यादातर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज का होमवर्क इतना ही है और इसका विस्तार यदि कौन-कौन से क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जाते हैं ये अगर आपको चाहिए तो अलग से हम वीडियो बनाएंगे। जैसे सिख और अंग्रेज है तो इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, तो इससे रिलेटेड भी वीडियो हम बना सकते हैं अगर आप कमेंट करें तो। तो ये रहा आज दूसरा दिन, पचास दिन का स्टडी प्लान है और ये दूसरा दिन का होमवर्क है। और मुझे उम्मीद है कि आप टाइम दे करके इसे ज़रूर घर पे पढ़ते होंगे। अगर नहीं पढ़िएगा तो हमको क्या लीजिएगा। हाँ, मेरा एक प्रयास है यूट्यूब पर कि भाई जो भी हमसे जुड़े हुए हैं, जो आस लगाए हुए थे कि तैयारी भी कराएंगे, मेरे पास स्मार्ट बोर्ड है नहीं कि बस ऐसे ऐसे करके पढ़ा दे आपको, लेकिन हाँ इतना दिमाग ज़रूर है कि आपको हम होमवर्क दे सकते हैं, आप घर पे तैयारी कर सकते हैं। आप यूट्यूब से ही पढ़िए ना, लेकिन इन टॉपिकों को सर्च करके पढ़िए, इन टॉपिकों पे वीडियो देखिए डेली डेली। जितना भी हम टॉपिक बता रहे हैं उसको किसी तरह से आप लूसेंट बुक से पढ़िए, चाहे किसी यूट्यूब पर ही किसी चैनल से पढ़िए सर्च करके। यूट्यूब वाला अपना मर्जी से पढ़ा रहे हैं, जो कि हमको पसंद नहीं है। वो भी एक टारगेट लेकर नहीं चल रहे हैं, जहाँ तहाँ से पढ़ा रहे हैं और एक ही टॉपिक में एक से डेढ़ घंटा लगा देते हैं। और जहाँ तहाँ से नए अगर विद्यार्थी हैं, नए स्टूडेंट हैं, उनको सीधे कुछ पता नहीं चलता है। वो वे आराम से लूसेंट जीके बुक लीजिए और जो भी हम होमवर्क दे रहे हैं उसे पूरा कीजिए, आपको तैयारी भी हो जाएगा और अच्छी तरह से समझ में भी आएगा, ठीक है। तो आज का होमवर्क इतना ही है, मिलते हैं अगले वीडियो में। और आप कहिएगा तो इन सभी में महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन है उन सभी को हम बताने का प्रयास करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।